हेलो प्रेंट, मैं बिर्जिस कुमार, इस चैनल का नाम पहले एक बात बता रहा हूं कि इस चैनल का नाम पहले उजी सिनेट के रेकर था, लेकिन इस चैनल पर डेली सरकारी नोकरी से रिलेटेड वीडियो अफ्लोट किया जाता है, इसलिए इसका नाम गवर्मेंट जॉप्स फोर यू रखा गया है, लेकिन अभी यूटूब के लिए रिक्वेस्ट भेजा गया है, अप्रूव करने के लिए, अभी अप्रूव नहीं हुआ है, तो जैसे ही गवर्मेंट जॉप्स फोर यू पे आप किलिक करेंगे, तो निचे लिखा हुआ आएगा यूजी सिनेट क्रेकर, तो इससे यह नहीं समझना है क यह मेरा चैनल नहीं है, पतलब यह चैनल मेरा ही है, अब बात करते हैं इस वीडियो में विविन वेकेंसी के बारे में, तो पहले ही मैं बता देता हूँ कि यह जो वेकेंसी है, डेपूटेशन बेसिस पे हैं, और आप डेपूटेशन बेसिस पे नोकरी करना चाहते हैं, त पाइदा आमंत्रित है यह जो एड़ोटाइजमेंट है दस तारी को आया था यानि 11 फ्रावरी को नीज़ पेपर में पब्लिस हुआ है और नीज़ पेपर में पब्लिस होने की तिथी से आपका 45 दिन है अप्लिकेशन फार्म पहुंचने के लिए और ओपलाइन अप्लिकेश या भाव में वीडियो नहीं बना पता हूं और नोटिफिकेशन भी मैं ग्रूप में सेंड कर देता हूं तो आपकी इचाओ तो आप जो आइन कर सकते हैं नहीं इचाओ तो कोई प्राब्लम नहीं है अब हम बात करते हैं जो डेपूटेशन बेसिस पे पद है तो कौन-कौ साल तक है यानि लॉंग टाइम डेपूटेशन बेसिस पे हैं सेकेंड नमबर का जो पद हैं जुनियर एकाउंटेंट के लिए हैं और एक पद हैं सेलरी 29,200 से लेकर 92,300 रुपिय हैं टेकनिसियन के लिए सिंगल पद हैं और सेलरी 25,500 से लेकर 81,100 रुपिय हैं लेटरिंग पद हैं और सेलरी सेम हैं इस विड्रू में जितने भी पद हैं सभी डेपूटेशन बेसिस पे हैं ब्रोमेट प्रिंटर के लिए एक पद हैं और सेलरी सेम हैं LDC के पद पर आवेदा नामंत्रित हैं लेकिन इस LDC पद के लिए जो LDC का पद है ओल लाइवेरी साइंस की फिल्ड में है यानि क्वालिफिकेशन है पद LDC लाइवेरी का है और जो क्वालिफिकेशन है बाड़ी कलास पास लेबल पे हैं और साथ हमें डिप्लोमा इन लाइवेरी इन फार्मेशन साइंस है तो इसमें कोई कंफिश होने की जरुवत नहीं है क्वालिफिकेशन निचे में बता दूगा आपको सेलरी की बात करें LDC लाइवेरी के लिए तो 19,900 से लेकर 63,200 रुपया है और डाकुमेंटेशन असिस्टेंट के लिए एक पद है और सेलरी सेम है यानि 19,900 से लेकर 63,200 रुपया पर मंथ सेलरी है यह जो वेकेंसी है डेपूटेशन बेसिस पे हैं सभी पद रेपूटेशन बेसिस पे हैं अब हम बात करते हैं इस पद के लिए डीटेल जंकारी में हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन की बारे में कि इसके लिए क्या करना है आपको तो सबसे पले क्या करना है कि इसके लिए कोई भी अप्लिकेशन सुलक नहीं लग रहा है एक्सपरियेंस है सारे पंद के लिए experience ज्यादा मांगा है तो यह experience से related detail जंकरी आपको देखना है साथी मैं थोड़ा सा hit दे दूँगा इसमें आपको क्या करना है अब हम बात करें application form फिल करने की process के बारे में तो आपको क्या करना है कि application form है वो offline फिल करना है यानि application form advertisement में है और यह advertisement मैं गुरूप में send कर दूँगा जहां से आपको download करके उसकी print निकालना है उसके बाद application form फिल करना है उसके बाद क्या करना है कि आपको application form फिल करना है और अच्छे से फिल करना है यदि आप government servicemen है तो जो APR है या ACR है उसों ध्यान में रखते हुए आपको फिल करना है इसके अलावा जो certificate है वो पूरे certificate आपको attach करना है application form पहुंचने की जोती थी है अभी मैं बताया था कि 45 days है यानि जो news है ये 11 तरीको रोजगार समचार में पब्लिस हुआ है और 11 फरोरी से लेकर 45 days है या अपको application form पहुंचने की थी है अब हम बात करते हैं qualification से related detail जंकारी के बारे में कि इस पद के लिए qualification कितना होना चाहिए तो देखिए जैसे हम qualification पर आते हैं तो यहाँ पर दिया है maintenance officer के लिए सबसे पहले experience दिया है कि इस पद के लिए experience आपके grade पे 1400 से लेकर 2300 पर होना चाहिए एक grade पे हैं इसके साथ में 3 साल का experience है इस पद के लिए कम से कम 3 साल का experience है जुनियर एकाउंटेंट के लिए qualification में बेचलर डिगरी रिकरिणाई जीनोसिटी हैं और 2 साल का experience है जो experience है आपका 2400 grade पे पर होना चाहिए या 5200 grade पर होना चाहिए technician के लिए भी experience है और qualification की बात करें तो 10 वी class पास science सब्जेक्स होना चाहिए और 3 साल का experience है और grade पे है वो sim grade पे पे experience होना चाहिए लेटर आर्टिस्ट के लिए हम बात करें तो बार्यू कलास पास आउट है इसके अलावा certificate in commercial art है और 3 साल का experience है सबंदित सब्जेक्ट में प्रिंटर के लिए qualification की बात करें तो बार्यू कलास पास आउट है इसके अलावा दो साल का experience है प्रिंटिंग से रिलेटेड क्यानि सिमिलर सब्जेक्ट में दो साल का experience होना चाहिए अब हम बात करें LDC जो लाइविरी का पद है इस पद के लिए तो इसमें देखिए एक experience मह प्रिंगा हुआ है क्योंकि आप 5 डेप्रिंटेशन बेसिस पर है इसके उनसार 5200 या से लेकर 20,200 रूपया है या ग्रेट पे जो है 1,800 रूपया है इसके अलावा इन्हीं तीन साल का experience regular service में इस ग्रेट पे पर आपका होना चाहिए अब हम बात करें qualification की बारे में तो बार् का computer application और knowledge of typing है और experience में कम से कम library attendant का से सबंदित एक साल का experience होना चाहिए documentation assistant के लिए बार्यू class pass level पे आवेदा रामंत्रित है और एक साल का experience है और experience जो है documentation in museum से सबंदित होना चाहिए क्योंकि यह जो vacancy है वो museum में आया है अभी मैं बता रहा हूँ कि कहां पे आवेदान आया है देखे यह application form है और इसी को फिल करके आपको send करना है इसमें detail जंकारी दी गई है इस detail जंकारी के सामने आपको फिल करना है अब हम बात करते हैं यह जो vacancy है कहां पे आया है तो national craft museum and हस्त कला अकडमी में आवेदान आमंत्रित हैं 10 तरीक यानि 10 फरावरी 2030 को यह notification आया था और 11 फरावरी 2030 को जो employment news आया है यानि रोज़िगार समचार आया है उसमें यह vacancy publish हुआ है और उसी 30 से 45 days आपको count करना है उसके अंदर ही आपका application form